Ugc net 2022 की तैयारी के लिए बिना कोई नोट्स बनाए, बिना कोई बुक पढ़े सिलेक्शन होगा इस बार 100% विदाउट बर्डन के साथ। अब आपको मिलेगा best notes paper one paper two UGC NET के लिए, जिसमें ना तो आपको कोई बुक पढ़नी है ना ही कोई नोट्स बनाने हैं, सबसे स्पेशल तरीके के साथ। PAPER 1 का पूरा कोर्स आपको मिलेगा सेवन फिफ्टी रुपीज़ में, साढ़े सात सौ में, जिसमें आपको पीडीएफ के रूप में पूरा व्हाट्सएप पे आपके कोर्स मिल जाएगा, जिसमें 10 यूनिट का complete PDF notes, test series, previous year question सब कुछ दिया जाएगा सिर्फ सेवन फिफ्टी रुपीज़ में। सो पेपर 2 की कॉस्ट है पंद्रह सौ रुपये, ये सब्जेक्ट लगे हैं, आपको पूरा 10 यूनिट्स का पीडीएफ नोट, टेस्ट सीरीज सब कुछ दिया जाएगा। तो जल्दी से इस नंबर पे कॉन्टैक्ट और व्हाट्सअप करिए। आपको लिखना है अपना नाम, साथ में आपको लिखना है 2022 बेस्ट पीडीएफ नोट्स, आपको पूरी जानकारी यहाँ पे मिल जाएगी। सो देखिए ये है जून 2020 का जिसमें कट ऑफ बताया था, तो उसी के अकॉर्डिंग आपकी दिसंबर 2020 और जून 2021 की कट ऑफ आएगी। तो मैं एक रैंडमली आपको मैं यहाँ पे बता रहा हूँ, तो आप एक बार देख लीजिए, सेम वैसा ही कट ऑफ आएगा। सो देखिए कारण यह ये है क्योंकि देखिए कि इस बार जो आपका एग्ज़ाम है वो मर्ज एग्ज़ाम है, इनकी दिसंबर 2020 और जून 2021 ये एग्ज़ाम थे, ठीक है। तो आपके देखिए दो सेशन के एग्ज़ाम है। कुछ स्टूडेंट बोलते हैं कि अभी दो सेशन के एग्ज़ाम हैं तो मर्ज हुए हैं तो परसेंटेज कम जाएगी, कट ऑफ कम जाएगी। कुछ कहते हैं कि नहीं, कट ऑफ ज़्यादा जाएगी। तो देखिए यहाँ पे सिंपल सी बात आप देखिए, जिन बच्चों ने दिसंबर का एग्ज़ाम भरा था वो जून का एग्ज़ाम उन्होंने फिल नहीं किया, वो नहीं फिल कर पाए थे, क्योंकि ऐसा रूल था जो ऑलरेडी फॉर्म फिल कर चुके हैं वो जून 2021 का फिल नहीं कर सकते। तो दूसरी तरफ जिन्होंने जून 2021 का फिल किया था तो दिसंबर 2020 का वो फिल उन्होंने नहीं किया था। तो कहने का मतलब ये है कि एग्ज़ाम एक था लेकिन सेशन दो थे, सेशन दो थे दिसंबर 2020 जून 2021, लेकिन एग्ज़ाम एक था। तो उसके अकॉर्डिंग अगर हम चलें तो यहाँ पे कट ऑफ पे इतना ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ने वाला। तो अगर फ़र्क पड़ा तो 1 या 2% नीचे जाएगा, लेकिन उतना ही रहेगा जितना पहले था। फॉर एग्जांपल देखिए मैं यहाँ पे बात करता हूँ, यहाँ पे लिखा है देखिए सब्जेक्ट है, कैटेगरी है असिस्टेंट प्रोफेसर और J R F and assistant professor, ठीक है। तो यहाँ पे सब्जेक्ट है इकोनॉमिक्स का, कैटेगरी है अनरिजर्व। अनरिजर्व में देखिए वो कैटेगरी आती है जो जनरल कैटेगरी है। अगर मैं असिस्टेंट प्रोफेसर की बात करूँ तो पिछली बार जो कट ऑफ थी वो थी 62.67, यानी कि बासठ पॉइंट सतासठ परसेंट, ठीक है। ये कट ऑफ थी असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए। 70% जो कट ऑफ थी जे आर एफ के लिए, ठीक है। जे आर एफ में टोटल क्वालिफाई थे 108 और असिस्टेंट प्रोफेसर में थे 933, 933। सो ऐसे ही देखिए कि गैप देखिए कितना है, यहाँ पे अगर हम इसे 63 मान लें, इसे 70 मान लें तो 7% का गैप है। 5 टू 7% हमेशा ही असिस्टेंट प्रोफेसर और जे आर एफ की कट ऑफ में गैप रहता है।
अगर मान लीजिए एग्ज़ाम जो था मर्ज हुआ है तो कह देते हैं कि सेवेंटी का सिक्सटी एट मान लीजिए इस बार और सिक्सटी थ्री का सिक्सटी मान लीजिए, दो तीन परसेंट नीचे जाएगा अगर गया तो, लेकिन वैसे ही सेम रहेगा, ठीक है। आप इसके अकॉर्डिंग जजमेंट कर सकते हैं कि आपका कैसा रहने वाला है। इकोनॉमिक्स की बात करूँ तो इसमें देखिए E W S economic weaker section में fifty six point sixty seven था, दोनों में देखिए सिक्स परसेंट का फ़र्क है अनरिजर्व और ई डब्ल्यू एस में, और जे आर एफ का था sixty six point six seven percent, ठीक है। O B C S C S T आप देख सकते हैं यहाँ पे फिफ्टी सिक्स गया था ओ बी सी में, एस सी एस टी में देखिए फिफ्टी या फोर्टी नाइन के आसपास था इसमें, ठीक है। तो वैसा ही कट ऑफ रहने वाला है। अमूमन देखिए जो भी कट ऑफ रहती है लिंग्विस्टिक एग्ज़ाम की, जैसे इंग्लिश है, हिंदी है, पंजाबी है, कुछ भी लैंग्वेज है, उनकी कट ऑफ सबसे हाई जाती है, बाकियों की कट ऑफ लो जाती है, ठीक है। सो पॉलिटिकल साइंस की बात करें, यहाँ पे देखिए कि जो कट ऑफ थी अनरिजर्व के लिए वो थी सिक्सटी परसेंट और सिक्सटी एट थी इसकी जे आर एफ के लिए, तो इतनी ही जाएगी इस बार भी, ठीक है। आप ये मान के चलिए, क्योंकि देखिए एक कंपटीशन जो था वो दो एग्ज़ाम के लिए था, ठीक है, सेशन एक था, सेशन दो थे, एग्ज़ाम एक था, तो इसलिए इतना ही जाएगा, ठीक है। तो ये पॉलिटिकल साइंस का हो गया, ठीक है। और नीचे फिलोसफी का देख सकते हैं आप, यहाँ पे सिक्सटी थ्री थी फिलोसफी के लिए अनरिजर्व के लिए, ठीक है, और एस सी एस टी के लिए फिफ्टी फाइव थी, तो सेवेंटी टू थी फिलोसफी की जे आर एफ के लिए, ठीक है। सो साइकोलॉजी भी आप देख सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। साइकोलॉजी के लिए देखिए fifty four point six seven percent था, असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए जे आर एफ के लिए सिक्स सिक्सटी परसेंट था। ये वेरी करता है अलग अलग सब्जेक्ट के लिए, ठीक है। हर एक सब्जेक्ट की कट ऑफ अलग अलग जाएगी। सोशोलॉजी में देखिए अनरिजर्व के लिए सिक्स सिक्सटी वन परसेंट थी, सेवेंटी परसेंट थी उसके लिए जे आर एफ के लिए। So seven to eight percent का फ़र्क रहता है हमेशा ही जे आर एफ और उसके लिए उसके लिए। आप पिछली कैटेगरी को या पिछली कट ऑफ को आप मान के चलिए तो उसके अकॉर्डिंग ही आपका रिजल्ट आएगा। एक या दो परसेंट नीचे जाएगा लेकिन लगभग सेम ही जाएगा। अगर आपने अपनी Answer key चेक की है, आप उसके अकॉर्डिंग मार्क्स बना के देखिए, अगर आपके पिछली बार जितने मार्क्स बनते हैं या उसके आसपास बनते हैं तो आपका नेट जे आर एफ आसानी से क्वालिफाई हो जाएगा। अगर नहीं बनते तो आपका नेट जे आर एफ क्वालिफाई होना इस बार मुश्किल हो जाएगा, ठीक है। हिस्ट्री के लिए देखिए अनरिजर्व के लिए फिफ्टी फोर परसेंट थी, असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए सिक्सटी था उसमें जे आर एफ के लिए, ठीक है। जो टफ एग्ज़ाम है उसकी कट ऑफ नीचे जाती है, जो आसान होते हैं उसकी कट ऑफ हमेशा हाई जाती है। फिफ्टी एट थी एजुकेशन के लिए असिस्टेंट प्रोफेसर अनरिजर्व के लिए सिक्सटी सेवन परसेंट था इसके लिए जे आर एफ के लिए। तो ऐसे ही करते करते सारे ही आपको यहाँ पे मिल जाएगी, आप देख सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। सारी सब्जेक्ट आपको यहाँ पे मिल जाएगी, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो ठीक है, अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो आप हमारा TELEGRAM CHANNEL ज्वाइन कर लीजिए, आपको मैं दे दूंगा। तो मैंने आपको यहाँ पे फाइनल यही बताया है कि इसकी जो cut off जो पिछली बार गई थी लगभग सेम जाने वाली है। अगर डाउनफॉल हुआ तो सिर्फ एक या दो परसेंट का ही होगा, इससे ज़्यादा नहीं होगा, बाकी सेम ही जाएगी। तो आप जजमेंट कर सकते हैं आपके कितने मार्क्स इस बार आए हैं, तो आपका रिजल्ट हो जाएगा कि नहीं। ठीक है, अगर आपको वीडियोस लगी है लाइक करिए, शेयर करिए।